नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है PIYush Rai और आप देख रहे हैं THE QUESTIONHourBharat. आ, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि एक ग्लोबल बॉडी ने बहुत डराने वाली एक न्यूज़ स्प्रेड की है और एक खबर दी है, एक रिपोर्ट दी है रिसर्च के बेसिस पे। आपको रिपोर्ट भी दिखाऊंगा बगल में, हेडिंग देख के ही आप लोग डर जाएंगे, लेकिन फिर भी बताना ज़रूरी है। आपको दिख रहा होगा साइड में कि robots are coming for your job, 85 million job to be lost as pandemic shifts labour demand. अब इसके आगे पीछे की ज़रा कहानी बना के देखते हैं। आप लोगों को पता है कि पूरी दुनिया में, मैं BHARAT के आंकड़े अभी नहीं ले रहा हूँ, पूरी दुनिया में ही जोड़ के बता रहा हूँ कि पूरी दुनिया में करोड़ों की तादाद में नौकरियाँ गई हैं और हमारे देश में सबसे ज़्यादा रोना नौकरी का ही होता है। ठीक, आप सीक्वेंस में चीज़ों को अरेंज करिएगा। उसके बाद जब भी चुनाव आते हैं, जैसे बिहार में चुनाव आ चुके हैं, वोटिंग होने वाली है, रिजल्ट भी आ जाएगा, और सारी पार्टियां ये कहने में लगी हुई हैं कि हम इतने लाख नौकरी देंगे और इतने प्रोजेक्ट्स लाएंगे वगैरह वगैरह। मतलब नौकरी एक मेन मुद्दा है, वन ऑफ द मेन मुद्दा। और ऊपर से ये ग्लोबल खबर आ जाती है कि ये देंगे तो छोड़ो, इतने लाख इतने करोड़ नौकरियां जाने वाली हैं। और ऐसा इन्होंने किस रिसर्च के बेसिस पे बताया वो भी मैं बता देता हूँ, है ना। ये 22 अक्टूबर यानी आज की ही न्यूज़ है, सबसे ताज़ा खबर बता रहा हूँ। छोटा सा आपको यहाँ ही दिख रहा होगा जो मैंने मार्क किया हुआ, आप देख सकते हैं कि the study revealed that at least 300 global companies were planning to digitize work and deploy new technologies as the COVID-19 accelerates the arrival of the work of future. समझे नहीं आप लोग, लग रहा है कि कहना क्या चाहते हैं। कोविड नाइन्टीन की वजह से जो नुकसान हुआ है उसको समझते हुए इन 300 ग्लोबल कंपनीज ने, 300 ग्लोबल कंपनीज जो हमारे यहाँ सोकल कहते हैं कि एम एन सीज हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज हैं। तो आपको क्या लगता है टाटा, रिलायंस और हमारे देश की जो कंपनियाँ हैं वो क्या मल्टीनेशनल नहीं है? बहुत बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियाँ वो भी आती हैं उस कैटेगरी में। और इसका असर हमारे देश पे भी पड़ेगा। हमारे देश में बहुत सारी, जैसे सैमसंग हो गया, गूगल हो गया, बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हमारे यहाँ भी हैं जो ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड हैं। तो अगर ये लोग डिजिटलाइज करने का कोशिश करेंगी तो जाहिर सी बात है कि आदमियों की कमी हो जाएगी वर्कफोर्स में, उनको हमारी ज़रूरत ना के बराबर पड़ेगी। पर हम तो हैं लेबर इंटेंसिव, हम ऐसी इकोनॉमी है, हम ऐसे देश हैं जहाँ पे जो लेबर है वो बहुत अबंडेंस में है, और इसीलिए हम चाइना के बाद हम ऐसे देश हैं कि अगर कुछ मैन्युफैक्चर कराना है, कुछ आ, जैसे लेबरों की यहाँ ज़रूरत पड़ती है, वहाँ हमारा, हमारे यहाँ काम सस्ता पड़ जाता है क्योंकि हमारे पास लेबरों की क्वांटिटी, मैन पावर बहुत ज़्यादा तादाद में। लेकिन आपको ये भी पता होगा, और आप रुकिएगा मैं इसका सॉल्यूशन भी दूंगा, क्योंकि बहुत लोग हमेशा कहते हैं कि नौकरी पे बात नहीं करते, अनएम्प्लॉयमेंट बात नहीं करते, आ, सरकार क्रिटिसाइज़ नहीं करते, सब पे आ रहे हैं, है ना। रुके रहिएगा, और अगर कोई नया है तो सब्सक्राइब करेगा, वीडियो पसंद आई एंड में तो लाइक करिएगा और अपना रिव्यू ज़रूर दीजिएगा कि मेरी बात से आप कितने सहमत हैं। हाँ, तो हम लोग कहाँ थे कि आप जानते हैं कि जो गाड़ी बनाने वाली कंपनियाँ, वहाँ भी रोबोटिक्स आर्म लगे हुए होते हैं, उनको चलाने के लिए शायद एक दो लोगों की ज़रूरत पड़ती है, मैक्सिमम ऑटोमेटेड होता है। तो सब कुछ अपने आप हो रहा है ऑलरेडी, बहुत समय से लोगों ने, कंपनियों ने, बड़ी बड़ी कंपनियों ने सुधार कर लिए हैं। मैं धीरे धीरे इसलिए बता रहा हूँ और सब कुछ इसलिए बता रहा हूँ कि आपको हर एक पहलू को समझने की ज़रूरत है कि क्यों मैं सॉल्यूशन ये वाले दे रहा हूँ जो मैं देने वाला हूँ। और अब कंपनियों के बाद आ जाते हैं कि गवर्नमेंट पे ग्लोबल बात करें या ना करें, ग्लोबल तो ऑलरेडी घुस चुका है वो डिजिटल यूनिवर्स में। हम लोग अगर धीरे धीरे घुस रहे हैं तो हर government, specifically Modi government, digitalisation पे कितना जोर डाल रही है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। आपने 2014 से लेकर आज तक कई बार ये भाषणों में सुना होगा। तो आप लोग एक बार ये दिमाग लगा के सोचिए, जो अभी भी ग्रेजुएट हुए हैं या कुछ टाइम बाद होने वाले हैं या ट्वेल्थ पार करके निकले हैं, कि आप लोग ऐसी कौन सी पढ़ाई करें, आपको ऐसी कौन सी स्ट्रीम चुननी चाहिए जो आपको वाकई में एक सिक्योर जॉब देगी। सरकारी की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, जितनों के दिमाग में आ रहा है कि सरकारी ट्राई करेंगे और ये सब भर देंगे, आप बहुत बड़े बेवकूफ़ हैं, क्योंकि वहाँ पे रश इतना ज़्यादा होता है और एंट्री ना के बराबर, बहुत कम। अगर लाखों लोग जा रहे हैं तो कुछ सौ लोग ही एडमिट होते हैं। तो अगर 300 ग्लोबल कंपनियों ने ये सोचा है तो सोचिए कि BHARAT पे कितना असर होने वाला है, BHARAT जैसे इतने बड़े मार्केट पे कितना असर होने वाला है, नेगेटिव। ठीक, हो सकता है BHARAT बहुत ऐसी कंपनियों को अलाउ ना करे ये स्टेप लेने के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ लेबर इतने ज़्यादा हैं, तो हम ये कहेंगे कि आप ये स्टेप मत लीजिए, हमारे यहाँ से लेबर उठाइए। हो सकता है करना पड़ जाए, तो वो कंपनियों के लॉस में चला जाएगा, उनके फेवर में नहीं जाएगा। तो हो सकता है कंपनियाँ यहाँ से उठ के चली जाएँ, कुछ भी हो सकता है। वो अपना नुकसान झेल के किसी देश में सिर्फ इसलिए सर्वाइव नहीं करेंगे कि वहाँ के लोगों को नौकरी देनी है। अब आ जाते हैं सॉल्यूशन पे। मैं जो सॉल्यूशंस देने वाला हूँ, बहुत लोगों को पहले से उसका आइडिया होगा, बहुत लोग इस राह पे निकल चुके होंगे, शायद कुछ प्रिडिक्ट कर लिया हो, लेकिन खैर प्रिडिक्शन इतनी सी है कि अब भविष्य सब कुछ टेक्नोलॉजी बेस्ड होने वाला है, डिजिटलाइज होने वाला है, ऑटोमेशन में होने वाला है। यानी कि बस आप कमांड देंगे वो काम करेगा। तो कमांड दस लोग नहीं देते, कमांड एक आदमी ही देता है, कुछ ही लोग देते हैं। हैवी मशीनरी है तो शायद बहुत लोगों की ज़रूरत पड़े। और आज की डेट में एआई की देश में एक बार प्रोग्राम हो जाता है तो वो किस कमांड पे किस तरह से काम करना है उसको सब पता है, तो शायद और क्वांटिटी कम हो जाए लोगों की। और जो लोग उसको देने के लिए वहाँ होंगे वो बहुत हाई लेवल के लोग होंगे, पढ़े लिखे होंगे। तो जो छोटे वाले लोग हैं जो सोचते हैं कि छोटी मोटी डिग्री लेके पहुँच जाएँ कहीं भी, तो आपका तो पत्ता वैसे भी कट गया। और उस लेवल पे बहुत एक्सपीरियंस लोग पहुँचते हैं जिनको दस साल पंद्रह साल का होता है, तो वही वो लोग काम कर रहे होते हैं। तो हर आदमी तो उस लेवल पे जा नहीं सकता। आपको क्या करना चाहिए, अब आप सुनिए। पहली चीज़, पाइथन।
जावा, सी प्लस प्लस, जितनी कोडिंग लैंग्वेजेस हैं जिसमें आप समझते हैं कि आप इसको सीख के इस पर्टिकुलर फील्ड में जा सकते हैं। पाइथन सीखेंगे तो एआई में जा सकते हैं, मशीन लर्निंग में जा सकते हैं। मशीन लर्निंग और एआई बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत स्कोप है और इसने जड़ें ऑलरेडी बाहर, मतलब INDIA के बाहर जमा ली हैं, यहाँ जमाना शुरू कर चुकी हैं। और हम लोग बेवकूफ़ हैं कि बजाय इसके कि सरकार ने भी चिल्ला के कह दिया है कि क्लास सिक्स से कोडिंग इंट्रोड्यूस करो, और उसका फ़ायदा उठा के कुछ कंपनियों ने कोडिंग वाले ऐप, कोडिंग सिखाने वाले ऐप भी जारी कर दिए हैं। तो हम लोग कब सीखेंगे ये आपको डिसाइड करना है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सीखिए, इसका ही फ्यूचर है, सबसे पहली बात तो ये। तो पहला हो गया लर्न कोडिंग, एआई और मशीन लर्निंग, ठीक, ये आपको सीखना है अगर आप दुनिया में बची खुची नौकरियों में एग्जिस्ट करना चाहते हैं तो। इस रिपोर्ट में एक चीज़ दी हुई है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। The report highlighted that the job creation has been stagnating and job destruction acceleration as companies use technology rather than people for data entry work. लोगों के बजाय डाटा एंट्री, समझ रहे हैं, डाटा एंट्री के लिए आजकल बहुत ज़्यादा आता रहता है ऐड, और लिंक्डइन पे यहाँ वहाँ हर जगह डाटा एंट्री के जॉब के लिए बहुत फालतू में पड़े रहते हैं, लेकिन उनके लिए, उनके लिए भी लोगों के बजाय मशीनों का, टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है। अब However, it also said that the silver lining is that 97 million jobs will emerge across industries like artificial intelligence. मैं क्या कह रहा था, आपको रिपोर्ट में दिख रहा है 97 मिलियन, 85 मिलियन जो लूज करेंगे आप, बस 85 मिलियन, लेकिन उसके बदले 97 मिलियन। मैंने गैप वाली बात कही थी, कितना बड़ा गैप फिल हो रहा है ना एआई में। मैंने वही बोला था, मैंने ये रिपोर्ट का ये हिस्सा बिना पढ़े बोला था कि एआई, मशीन लर्निंग और कोडिंग में जाइए, 97 million jobs, believe me. The study said that mid-sized employees were at most risk, with at least 43% of businesses surveyed set to reduce their workforce due to technology integration. बाप रे बाप, 43% वो लोग लूज कर देंगे, वो लोग हटा देंगे, वो लोग टेक्नोलॉजी के इंटीग्रेशन की वजह से 43% का वर्क फोर्स रिड्यूस हो जाएगा टेक्नोलॉजी की वजह से। एक बिजनेस का 43% टेक्नोलॉजी के हाथ में चला जाएगा। समझ सकते हैं आप कितना बड़ा नंबर है और आपकी कौन सी पढ़ाई काम आने वाली है। क्योंकि हमारे यहाँ ये डाटा है, मैं पहले भी बात कर चुका हूँ कि बल्क में इंजीनियर्स प्रोड्यूस होते हैं, जितने किसी एक देश की पॉपुलेशन भी नहीं है, शायद न्यूजीलैंड के पता नहीं किसकी, लेकिन उसमें से 99% के आसपास यूजलेस हैं, अनएम्प्लॉयबल हैं। इस बात को समझिए। सिर्फ इंजीनियरिंग करने से आप सोचते हैं कि टेक्नोलॉजी की फील्ड में आप सीईओ या सुंदर पिचाई या फिर कुछ ऐसे बन जाएंगे, तो आपकी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। दूसरी चीज़, मोदी गवर्नमेंट का ये जो विजन है, ये प्लानिंग है, वो गधी नहीं है। अगले ने दस साल, बीस साल, तीस साल बाद का विजन देख रखा है कि क्या होने वाला है। वो इसलिए चिल्ला चिल्ला के नहीं कह रहा कि डिजिटल INDIA बनाओ, आत्मनिर्भर बनो, ए आई मशीन लर्निंग ले आओ, कोडिंग सिखाओ, है ना, ना जॉब गिवर बनो, जॉब सीकर मत बनो। बेवकूफ़ नहीं ना आदमी। इसी से आपका दूसरा पॉइंट निकलता है, जो आत्मनिर्भर भारत का टैग दिया जा रहा है, आप उसको अपने लिए इस्तेमाल करिए कम से कम प्राउडली, किसी पॉलिटिकल पार्टी का टैग की तरह नहीं। आप सेल्फ सफिशिएंट बनिए, बिजनेस करिए, जॉब गिवर बनने की कोशिश करिए। आज अगर आप छोटा सा भी बिजनेस डालते हैं तो हर बिजनेस को कम से कम पाँच साल लगते हैं ब्रेक इवन तक पहुंचने के लिए, और उसके बाद ग्रो करने के लिए और पाँच साल। तो आप अगर आज शुरू करेंगे तो शायद भविष्य में आप किसी ना किसी के साथ कंपटीशन कर रहे होंगे ग्लोबल स्टेज पे, ठीक। आप छोटे भी हैं तो कम्पीट तो कर ही रहे हैं, एटलीस्ट आपको बड़ा बनना है तो कम्पीट करेंगे। तो अगर आप उन लोगों में से नहीं हैं जो कोडिंग में इंटरेस्टेड है, एआई मशीन लर्निंग में, बिजनेस करिए। दो हो गए, learn coding, AI machine learning, ठीक। दूसरा हो गया बिजनेस, सेल्फ सफिशिएंट बनना है, ठीक। तीसरा एग्रीकल्चर। बिलीव मी, एग्रीकल्चर का दुनिया में बहुत स्कोप है, बहुत स्कोप है। दुनिया की कितनी भी नौकरियां चली जाएं, खेती रुकने वाली नहीं है, स्पेसिफिकली भारत में। बाहर वाले कुछ देश ऐसे हैं जो नकली सब्जियां और फल भी बना रहे हैं, अलग अलग प्रोटीन से, खाने से, अलग अलग चीज़ों से बना रहे हैं। हमें तो उगाना है ना भाई, ऑर्गेनिक खाने का ट्रेंड चला हुआ है ना, तो हम उगाएंगे, हम खेती करेंगे, हम एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री हैं, थे और रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एग्रीकल्चर करिए, ऑर्गेनाइज्ड फार्मिंग करिए और टेक्नोलॉजी का यूज़ करके करिए, समझ के करिए कि किस प्रोडक्ट की कितनी डिमांड है, क्या उगाएंगे, किस ज़मीन पे उगाएंगे, कैसे क्या करेंगे, आपका हेडेक है, देख लीजिए, रिसर्च बेस्ड करिए। लेकिन एग्रीकल्चर में बहुत स्कोप है। एक बार बैठ के देखिए कि एग्रीकल्चर के भविष्य में कितने स्कोप हैं, क्योंकि जिस तरीके से हमारे यहाँ एग्रीकल्चर फार्मर सुसाइड कर रहे हैं और अचानक से दाम बढ़ जाते हैं, इन्फ्लेट कर जाते हैं, बहुत सारे इतने ड्रॉबैक्स हैं, इतने आपको नेगेटिव पॉइंट्स दिखेंगे कि आपको लगेगा कि इसमें तो बहुत सारी चीज़ों में सुधार की ज़रूरत है, आपको सुधार लाइए। बिजनेस टर्मिनोलॉजी में एक टर्म होता है कि जो व्यक्ति गैप को फिल करता है, मार्केट में एक गैप होता है हमेशा, आप उस गैप को एनालाइज करिए, उस गैप को फिल करिए, आप सक्सेसफुल बन जाएंगे। हाँ, सक्सेस की डेफिनेशन सबकी अपने अपनी होती है, लेकिन एक प्लेयर आ जाएगा मार्केट में, तो गैप को एनालाइज करिए और अपने काम पे लग जाइए। खैर, अभी के लिए मैंने तीन ऐसे पॉइंट बताए हैं जिनका भविष्य में भी स्कोप काफ़ी है, बहुत ज़्यादा है। पहले दो का तो एटलीस्ट बहुत ज़्यादा है। एग्रीकल्चर का डिपेंड करता है कि उसको कैसे हम ज़्यादा आगे ले जाएँ। कंट्री बेस्ड सरकार कितना आपको पुश देती है, आज की सरकार दे रही है तो आपको हेल्प मिलेगी, लेकिन फिर भी ये आपके ऊपर भी डिपेंड करता है, और अगर आप ही के ऊपर डिपेंड करना है तो तीनों मुद्दों पर डिपेंड करता है। तो देखिए कि इसको कैसे टैकल करना है एज अ सिटीजन। मेरा काम था आपको बताना, एनालाइज करके बताना। खैर, आज के लिए इतना ही। समझ में आ गया हो मैं क्या कहना चाहता हूँ तो वीडियो को शेयर करिएगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और कमेंट में बताइएगा अपने पॉइंट ऑफ व्यू। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।